तो ये तीन चार टिप्स हैं आपके लिए, इन चीज़ों को अच्छी तरह से मेंटेन करें, इंप्लीमेंट आपका Schengen visa हंड्रेड परसेंट लगेगा ही लगेगा।
यूज़ करें करें आप।
सो क्या आप Schengen visa apply करके थक चुके हैं?
मिलते हैं।
क्या आपको मालूम है Schengen visa एक साल का नहीं, दो साल का नहीं, पाँच साल का मल्टीपल एंट्री के साथ अप्लाई कर सकते हैं? अगर आपको नहीं मालूम तो प्लीज़ वीडियो को नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको Schengen visa के बारे में बताने जा रहा हूं कि आप एक साल का मल्टीपल एंट्री वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का मल्टीपल वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तीन साल पाँच साल का मल्टीपल वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं and Schengen long term visa क्या होता है, कैसे अप्लाई कर सकते हैं। एंड वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि बहुत अच्छी और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए रह सकती है। सो वीडियो को शुरू करते हैं। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह। Welcome back to mister Singh channel. So आज हम बात करेंगे Schengen visa के बारे में, लॉन्ग टर्म वीज़ा के बारे में। सो हाँ जी, एक साल का Schengen visa कैसे अप्लाई किया जाता है, वो किन लोगों को मिलता है, क्या रिक्वायरमेंट्स है, पहले उनके बारे में बात करते हैं। एक साल का Schengen visa उन लोगों को मिलता है जो लोग ऑलरेडी शेंगन के अंदर जा चुके हैं दो साल के अंदर तीन बार। लास्ट टू इयर्स के अंदर अगर आप Schengen visa लेकर जा चुके हो, चाहे जर्मन, फ्रांस, इटली, किसी भी कंट्री के अंदर, अगर इवन सेम कंट्री के अंदर आप तीन बार जा चुके हो दो साल के अंदर, तो आप आफ्टर टू इयर्स वन ईयर का मल्टीपल वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको बार बार वीज़ा अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, राइट। सेम कंडीशन जो होती है, दो साल का अगर मल्टीपल वीज़ा एंट्री अप्लाई करना हो तो वो कैसे होगा। जिन लोगों के पास एक साल का मल्टीपल वीज़ा है शेंगन का, वो अगर दो साल के अंदर आपने यूज़ कर लिया तो लास्ट टू इयर्स के अंदर आपने एक साल का मल्टीपल वीज़ा जो है आपने यूज़ कर चुके हो, तो आपको आफ्टर टू इयर्स देन आप, आप दो साल का मल्टीपल वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं, वो भी शेंगन का। आपको बार बार शेंगन के वो एम्बेसी के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सेम एज इट थ्री जो फाइव इयर्स का मल्टीपल वीज़ा रहेगा, पहले होता है एक साल का, ठीक है, फिर आपको मिलता है दो साल का, फिर आपको मिलता है पाँच साल का। पाँच साल का मल्टीपल Schengen visa उन लोगों को मिलता है जिन लोगों ने पिछले लास्ट लास्ट थ्री इयर्स के अंदर दो साल का मल्टीपल वीज़ा अपना यूज़ कर चुके हैं, ठीक है जी। अगर आपने लास्ट थ्री इयर्स के अंदर टू इयर्स का मल्टीपल एंट्री वाइज वीज़ा जो रहेगा Schengen visa आपने यूज़ कर लिया, तो आफ्टर थ्री इयर्स आप पाँच साल का शेंगन का मल्टीपल वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। ये सुनने में तो बहुत ईजी लग रहा है बट थोड़ा सा डिफिकल्ट भी है। ये उन लोगों के लिए है जो लोग शेंगन के अंदर ट्रैवल करते रहते हैं, राइट। यहाँ पर बहुत लोग बोलेंगे कि हमें तो Schengen visa मिलता ही नहीं है। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि आप अपनी प्रोफाइल के ऊपर काम ही नहीं करते, आपको अपनी प्रोफाइल के बारे में पता ही नहीं है। आप एजेंट के पास जाते हो, हाँ जी मेरा Schengen visa लगा दीजिए, शोर शोर के नाम पर आप चले जाते हो कि पैसा वीज़ा लगने के बाद ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। सारे एजेंट बोलेंगे पैसा लगेगा अठारह लाख, कोई मांग रहा पंद्रह लाख, कोई मांग रहा बारह लाख। पहले अपनी प्रोफाइल देख लीजिए। मेरी वीडियो के साथ बहुत लोगों ने अपने जर्मन के वीज़ा भी लिए हैं, फ्रांस, इटली के बहुत Schengen visa प्रोवाइड किए हुए हैं। नॉर्मल सिर्फ एक आपकी प्रोफाइल जो है अच्छी रहेगी, दैट्स इट, बस।
बैंक अकाउंट साढ़े तीन चार लाख का हो, अच्छी फाइनेंशियल स्टेटस हो, जॉब कर रहे हैं आप, I T R fill out कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा बैलेंस है आपके पास, साढ़े तीन चार लाख का बैलेंस है, बट मेन थिंग है कि आपके पास जॉब होनी चाहिए, आपकी सैलरी बैंक अकाउंट के अंदर आती हो, दैट्स इट. बहुत ईजी प्रोसेस है शेंगन के अंदर, बट लोगों के पास जॉब नहीं है, काम करना नहीं चाहते, Schengen visa कैसे मिलेगा, तो वो फ्रॉड एजेंट के पास जाते हैं कि हाँ जी पैसा वीज़ा लगने के बाद दे दीजिए, बारह लाख दे दीजिए, अठारह लाख दे दीजिए, उसका कोई भी बेनिफिट नहीं है, आप इलीगल ही रहोगे बाहर जाकर। पहली बात तो शॉर्ट शॉर्ट के अंदर वीज़ा लगेगा नहीं, और जब भी बाहर जाएंगे आपको वहाँ पर इलीगल होना पड़ेगा। अब बात करते हैं शेंगन का लॉन्ग टर्म वीज़ा कैसे अप्लाई किया जाता है। सो, पहले तो एक साल का मल्टीपल, दो साल का मल्टीपल, पाँच साल का मल्टीपल जो Schengen visa था वो आपको इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है कि बिल्कुल ये पॉसिबल है, हम अप्लाई कर सकते हैं जो लोग ट्रैवल करते रहते हैं। अब शेंगन लॉन्ग टर्म वीज़ा क्या होता है उसके बारे में भी हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ। long term schengen visa के अंदर कौन कौन से वीज़ा आते हैं। पहले तो आता है स्टडी वीज़ा, राइट, दूसरा आपके पास आता है फैमिली वीज़ा, तीसरा आपके पास आता है आपका वर्क परमिट। सो ये तीनों लॉन्ग टर्म वीज़ा प्रोवाइड किए जाते हैं जिसको हम टाइप डी वीज़ा बोला जाता है, राइट। अगर टाइप सी वीज़ा मिलता है तो वो आपका सिर्फ रहेगा टूरिस्ट वीज़ा। अगर आपको टाइप डी वीज़ा के ऊपर लिखा हुआ जो वीज़ा मिलेगा आपको टाइप डी लिखा हुआ, इट मीन वो लॉन्ग टर्म वीज़ा रहेगा आपका। सबसे पहले हम बात करेंगे स्टडी वीज़ा। स्टडी वीज़ा क्योंकि स्टडी होती है आप थ्री मंथ से ज़्यादा, जितने लोगों का वीज़ा रहेगा तीन महीने से ज़्यादा, छः महीने से ज़्यादा या एक साल से ज़्यादा स्टडी रहती है, उनको टाइप डी वीज़ा मिलता है, यानी कि लॉन्ग टर्म वीज़ा। दूसरी तरफ बात करते हैं फैमिली वीज़ा। मान लीजिए मैंने अपने मॉम को बुलाना है या आ, किसी मेरे भाई ने या किसी और ने अपने मॉम डैड को बुला, अपनी वाइफ को बुलाना है, बच्चों को बुलाना है, तो वो भी उनके लिए फैमिली वीज़ा अप्लाई करेगा, वो भी टाइप डी मिलेगा क्योंकि लॉन्ग टर्म वीज़ा, उनको ने लॉन्ग टर्म रहना उनके पास। अब थर्ड नंबर पर आता है वर्क परमिट। जितने भी लोग वर्क परमिट अप्लाई करते हैं शेंगन के अंदर उनको भी टाइप डी वीज़ा प्रोवाइड किया जाता है। कई बार उनकी वैलिडिटी नाइन मंथ्स की होती है या सिक्स मंथ की होती है या वन ईयर की आपको प्रोवाइड की जाएगी। कुछ लोगों को तीन चार महीने की भी वैलिडिटी मिलती है, बट वो स्टिल टाइप डी वीज़ा मिलता है। मतलब कि टाइप डी वीज़ा उन लोगों को मिलता है जो लोग वहाँ पर रेजिडेंट परमिट अप्लाई करने के लिए जाना चाहते हैं, वर्क परमिट काम करने के लिए जाना चाहते हैं, वहाँ पर सेटल होने के लिए जाना चाहते हैं, उनको type D long term visa provide किया जाता है। सो, ये Schengen visa के अंदर रिक्वायरमेंट थी। एंड Schengen visa की लाइक अगर कोई फ्रेशर देख रहा है कि हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं Schengen visa, हम अपनी प्रोफाइल को कैसे मेंटेन करें, हम अपनी प्रोफाइल को कैसे देखें, हमारी चेकलिस्ट कैसे रहेगी। सबसे पहले मैं दो तीन या टिप्स दूंगा आपके पास। अगर आप शेंगन के अंदर एंटर करना चाहते हो तो आपके पास सबसे पहले एक जॉब होनी चाहिए, ठीक है, चाहे वो एक साल हो गया जॉब करते हुए, चाहे आपको सिक्स मंथ हो गए, जॉब जहां पर भी आप कर रहे हो एक अच्छी कंपनी हो, ठीक है, आपकी सैलरी पच्चीस तीस पैंतीस हज़ार आपकी सैलरी हो, एक अच्छी रेपुटेशन की जॉब हो आपके पास। ये नहीं है कि आप लेबर कर रहे हो या टाइले का काम कर रहे हो, कंस्ट्रक्शन का काम कर रहे हो, कंस्ट्रक्शन का काम भी कर रहे हो बट एक अच्छी कंपनी के अंदर काम कर रहे हो जहाँ पर आपको प्रूफ मिल रहा है, आपकी सैलरी बैंक के अंदर आ रही है या चेक में आपको सैलरी मिल रही है, कैश पेमेंट वाला कुछ भी नहीं चलेगा क्योंकि वो फाइनेंशियल स्टेटस आपका काउंट नहीं होगा।
सो, पहला स्टेप पहला स्टेप ये रहेगा या टिप मान लीजिए कि आपकी सैलरी आपके बैंक अकाउंट में आनी चाहिए और सैलरी जब आती है जिस नाम से आ रही है जो आपको सेंड कर रहा है वहाँ पर कंपनी का नाम या ओनर का नाम लिखा होना चाहिए कि फलाना बंदा आपको पैसे जो आपके बैंक के अंदर सेंड कर रहा है। सो कंटिन्यूसली सिक्स मंथ की आपकी बैंक स्टेटमेंट चलेगी, चार से पाँच महीने की भी चल जाती है किसी कंट्री के अंदर, बट सिक्स मंथ आप लगा लीजिए, अच्छा रहेगा आपके लिए। सो, पहली टिप ये रहेगी कि आपका फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा होना चाहिए एंड बैंक बैलेंस जो है आपका लाइक नियर अबाउट साढ़े तीन सौ साढ़े तीन लाख से लेकर पाँच लाख तक आपका मेंटेन होना चाहिए। ये नहीं है कि आपने वीज़ा लेने से पहले एक महीना पहले आपने बीच में डेढ़ लाख डाल दिया या दो लाख डाल दिया, बिल्कुल भी वीज़ा नहीं लगेगा। आपकी सैलरी आपकी आती रहे, खर्चा भी करते रहें, आपकी सैलरी से धीरे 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 आपका बैंक बैलेंस वो बढ़ता रहे। ये आपकी सेकेंड टिप है। थर्ड, आपकी आइटनरी या कवरिंग लेटर, ठीक है, ये दोनों चीज़ें बहुत मेंटेन करके आपको लिखनी पड़ती हैं। कवरिंग लेटर लोग लिखते ही नहीं है या कवरिंग लेटर के अंदर ही अपनी आइटनरी डाल देते हैं। आइटनरी डिफरेंट होती है, कवरिंग लेटर डिफरेंट होता है। कवरिंग लेटर सिर्फ एक पेज का रहेगा या वन एंड हाफ पेज का रहेगा, राइट। और उसके बाद आइटनरी, आइटनरी भी लोग आप क्या करते हो, पाँच पाँच पेज की बना दी, तीन तीन पेज की बना दी, नहीं, आइटनरी ज़्यादा से ज़्यादा एक पेज की रहेगी या दो पेज की रहेगी, इससे ज़्यादा आइटनरी नहीं बनानी। प्रॉपर आइटनरी के अंदर आपको दिखाना पड़ेगा कि मैं पहले दिन वहाँ पर जब मैं विजिट करूँगा एयरपोर्ट से, मैं होटल में जाऊँगा वाया टैक्सी या जैसे भी आपने जो भी बुक किया होगा, या होटल के जो लोग रहेंगे आपको टैक्सी से लेकर आपको लेकर जाएंगे। होटल का नाम, कितनी तारीख को आप वहाँ पर चेक इन कर रहे हो, कितनी तारीख को आप चेकआउट कर रहे हो, प्रॉपर उसके अंदर इन्फॉर्मेशन लिखी हो। सेकेंड डे आपने कहाँ पर जाना है, कौन कौन से प्लेसेस को विजिट करना है, ठीक है, प्रॉपर उसमें मेंटेन हो, चार पाँच लाइन के अंदर आप एक्सप्लेन कर सकते हो उसको या तीन लाइन के अंदर भी। देन थर्ड डे आ गया आपका फोर्थ, फाइव, सिक्स, जो भी आपका पाँच छः जितने भी दिन आप वहाँ पर स्टे कर रहे हो आपका प्रॉपर आइटनरी के अंदर लिखा होना चाहिए। वहाँ पर एक आप लोग यहाँ पर गलती भी करते हो, गलती क्या करते हो आप वहाँ पर लिखते हो कि लाइक मैंने बहुत ज़्यादा दस दिन की आइटनरी बना दी या पंद्रह दिन की आइटनरी बना दी, ठीक है, मैं पंद्रह दिन के लिए घूमने जाना चाहता हूँ या मैं बीस दिन के लिए घूमने जाना चाहता हूँ, ठीक है, कंट्री आपके पास फ्रांस ही है या जर्मन घूमने जा रहे हो, वहाँ पर आपकी रिजेक्शन आएगी। अगर आप सिर्फ जर्मन के अंदर घूमने जा रहे हो या एक कंट्री को घूमने जा रहे हो तो आपका सिर्फ प्लान होना चाहिए पाँच से छः दिन का, ज़्यादा से ज़्यादा हाईएस्ट सेवन डेज़ कर लीजिए, इससे ज़्यादा मत कीजिए। जितना ज़्यादा करोगे उतनी आपकी रिजेक्शन आपके आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है। अगर आप दो कंट्री को विजिट कर रहे हो तो आप तीन दिन जर्मन के अंदर रह सकते हैं, तीन दिन फ्रांस के अंदर रह सकते हैं, सेवन डे आपकी इंडिया वापसी हो जाएगी, दो दिन दो कंट्री आपकी कवर हो गई। सो इससे ज़्यादा मत कीजिए। अगर ज़्यादा लालच करेंगे कि मैं पंद्रह दिन घूमने जाना चाहता हूँ, बीस दिन जाना चाहता हूँ, तो वर्थ नहीं है, आपकी रिजेक्शन आएगी आएगी। तो ये तीन चार टिप्स हैं आपके लिए, इन चीज़ों को अच्छी तरह से मेंटेन करें, इंप्लीमेंट करें, आपका Schengen visa शॉर्ट शॉर्ट लगेगा ही लगेगा। तो किसी भी एजेंट के पास शॉर्ट शॉर्ट के नाम पर ठगे मत जाना, ठीक है। अगर आपका फ्रॉड हो जाएगा तो फिर इस चीज़ के अंदर आपका ही नुकसान, आपका ही पैसा ख़राब होगा, या पैसा नहीं ख़राब हो रहा तो आपकी रिजेक्शन आ जाएगी, तो रिजेक्शन आने के बाद अगर आप खुद भी फाइल लगाएंगे तो आपका ही नुकसान है, उसके अंदर फिर रिजेक्शन आएगी आपकी। सो इस चीज़ों को ध्यान में रखें और इन टिप्स को यूज़ करें, आपका Schengen visa हंड्रेड परसेंट लगेगा ही लगेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वाहिगुरु जी का खालसा, श्री वाहिगुरु जी की फतेह।